तो आज हम आपको प्ले स्टोर पे ले चलते हैं पहले। तो यहाँ आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पहले ढूंढ लीजिए। प्ले स्टोर आपने सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर ढूंढ लेना है। तो प्ले स्टोर पे आप गए, प्ले आपने लिखा, प्ले स्टोर आ गया। यहाँ जाने के बाद आप क्या करिए, आप यहाँ लिखिए रिजर्वेशन चार्ट या rail chart, R A I L, तो आपको एक रेल चार्ट ऐप मिल जाएगा। ये ऐप है, अभी मैंने वीडियो बनाने के पहले इसको इंस्टॉल कर लिया है। अब मैं इसको ओपन करता हूँ। अब इसमें देखिए आपको क्या-क्या चीज़ें आपको मिल सकती है, किस-किस टाइप की इन्फॉर्मेशन। पहली चीज़ तो आप इसमें जाएंगे तो देखेंगे, एक तो ये हिंदी में भी आप इसको देख सकते हैं, आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं इसकी, तो आपको देखिए हिंदी में सारा कुछ लिखा हुआ आ गया। दूसरा यदि इंग्लिश कर देंगे तो आपका सारा कुछ इंग्लिश में आ जाएगा। तो एक तो आप चार्ट देख सकते हैं, दूसरा ट्रेन के बारे में इंफॉर्मेशन समझ सकते हैं और ट्रेन का आप शेड्यूल जान सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं। अब जैसे मैंने यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, अभी मैंने इसको क्लिक कर दिया। यहाँ आप ट्रेन का नाम या नंबर से ट्रेन को सर्च कर सकते हैं जिस ट्रेन में आप ट्रेवल करना चाहते हैं, या हो सकता है जिस ट्रेन में आपका RAC ticket हो या आप बिल्कुल टिकट नहीं है, दोनों केस में आपको ये ऐप हेल्प करेगी। कैसे, वो ज़रा देखिए। तो सबसे सपोज करिए कि आप गोरखधाम में जाना चाहते हैं और आपका एक RAC ticket है, आप चाहते हैं कि आपको पूरी सीट मिल जाए, तो आपने लिखा गोरख धाम और ये सपोज करिए भारत 555 गोरखपुर से दिल्ली की तरफ जाती है, हालांकि गोरखपुर से भटिंडा तक जाती है ट्रेन। तो उसमें आप सपोज करिए कि आज की डेट में तेरह छः को आप जाना चाहते हैं और आप कहाँ से खरीद, गोरखपुर जंक्शन से आप बैठना चाहते हैं। अब आप यहीं पे टिक कर लीजिए। अब इसमें एक और अच्छी चीज़ है, ज़रा देखिए कि वेकेंट बर्थ स्टेटस आपको ये दिख रहा होगा, ये ये वाला वेकेंट बर्थ स्टेटस। इसका एडवांटेज क्या है कि आप सपोज़ करिए आपको पता करना है, इसमें लिखा ना फर्स्ट एसी में एक अवेलेबल है, स्लीपर थर्ड एसी कहीं कोई अवेलेबिलिटी नहीं है। तो फर्स्ट एसी जैसे आपने क्लिक किया तो आपको दिखा देगा कि कहाँ से कहाँ। अब दिख रहे हैं आप, गोरखपुर से एक बस्ती तक ये एक सीट खाली है, कैलाबाद तक बस्ती, बस्ती भटिंडा तक देख रहे हैं आप, H one four number seat जो है अपर बर्थ जो गोरखपुर जंक्शन से भटिंडा तक खाली है। इसका मतलब आपको क्या एडवांटेज मिल जाएगा, यहाँ पे गोरखपुर जंक्शन से भट भटिंडा तक ये खाली है, तो आप सीधे ट्रेन में जाइए और ट्रेन में जाने के बाद टीटी से संपर्क करिए और वहीं टीटी से आप टिकट करवा सकते हैं। तो आपने यहाँ गोरखपुर से लेकर के आप भटिंडा जो ये आपको दिख रहा है H one four U B करके है, यहाँ पे आप ये जो मैं आपको हाईलाइट कर रहा हूँ ये वाला पोर्शन आपको दिख रहा होगा यहाँ से, ये ये जिसको मैंने टिक किया है ये वाला सीट खाली है। तो ये आप डिसाइड कर सकते हैं, तो आप जाइए टीटी से मिलिए और अपना टिकट कर उनसे करा सकते हैं। फिर आप देखिए नीचे यदि आप देखेंगे तो यहाँ भी दिख रहा है एच वन में तीन नंबर लोअर बर्थ खाली है, कहाँ से नई दिल्ली से भटिंडा तक खाली है, नई दिल्ली से भटिंडा खाली है। तो यदि आपको नई दिल्ली से भटिंडा जाना है तो आपके पास ढेर सारी अवेलेबिलिटी है और आप आराम से नांगलोई से तक जाना है तो कितना आसान हो गया आपको ये पता करना कि किसी पर्टिकुलर ट्रेन के अंदर आ, कोई सीट अवेलेबल है कि नहीं। अब सपोज़ करिए कि ट्रेन के बारे में कुछ जानना है तो आप ये देख सकते हैं कहाँ से कहाँ जनरल क्लास आप सेलेक्ट कर लीजिए, आप ट्रेन पता करिए तो नॉर्मल हो गया। हम बात करते हैं पीएनआर इंक्वायरी की, ज़रा देख लेते हैं। अब ये एक पीएनआर नीचे आपको दिख रहा होगा, ये एक पीएनआर स्टेटस है, तो इस पर मैंने टिक किया तो टिक करते ही जैसे यदि आपके पास पीएनआर नंबर, आप पीएनआर नंबर डालिएगा तो ये पीएनआर नंबर ऊपर आपको दिख रहा होगा, ये देखिए पीएनआर नंबर आपको दिख रहा है। तो इस पीएनआर नंबर को जब मैंने सर्च किया तो मुझे ये RAC thirty one thirty two ये सारा कुछ मुझे यहाँ दिख गया कि है। अब यदि मुझे ये लोकेट करना हो कि कहाँ पे है तो ये बी सिक्स यहाँ पे लिखा हुआ है, आपको ग्राफिकली भी ये दिखा देगा। तो आपको दिख रहा हो ये बी सिक्स हाईलाइटेड, बाकी का कलर देखिए अलग है, लेकिन बी सिक्स मतलब जहाँ मेरी सीट है वो पर्टिकुलर बटन हाईलाइटेड है। यदि मैं इसको क्लिक करता हूँ तो ये मुझे ग्राफिकली बता देगा कि मेरी इकतीस और उनतालीस नंबर सीट किस साइड में है। तो ये दिख रहा है साइड लोअर और साइड लोअर है। इसी तरीके से यदि कहीं और होता तो भी बता देता। एक और अच्छी बात इस ऐप की ज़रा देखिए, यदि आप यही सपोज करो इसी में अब जैसे मेरा इकतीस और उनतालीस था, तो यदि मुझे पता करना हो भाई उनतालीस अब चालीस नंबर यदि मुझे पता करना है तो चालीस नंबर देख रहा हूँ क्या दिखा रहा है ये मुझे, ये मुझे दिखा रहा है कि चालीस नंबर जो है आपका वो गोरखपुर से रोहतक तक ऑक्यूपाइड है, रोहतक से भट भटिंडा तक खाली से खाली है। तो ये देखिए, ये आपका सीट नंबर चालीस दिखा रहा है, साइड अपर। अच्छा, बैक करते हैं ज़रा। अब तो इससे मान लीजिए मैंने बाईस नंबर देखने की कोशिश करी तो ये क्या दिखा रहा है कि गोरखपुर से लेकर के बस्ती तक वैकेंट है, बस्ती से नांगलोई तक ऑक्यूपाइड है। तो ये सारी चीज़ें पता कर सकते हैं। अब सपोज कर कई बार ऐसा भी होता है, मान लीजिए मैं गोरखपुर से बैठा और यहाँ पे जैसे मैंने थर्टी नाइन की जगह फोर्टी वाली सीट को क्लिक किया तो यहाँ मुझे दिख रहा है कि एक कोई बंदा था जो गोरखपुर से रोहतक के लिए टिकट बुक किया था, लेकिन पता चला ना तो गोरखपुर आया बैठा, ना खलीलाबाद बैठा, ना बस्ती बैठा, ना कहीं और बैठा। तो ऐसे केस में क्या होगा, इसका मतलब ये है कि अब ये मेरी जो पहले RAC thirty nine थी, अब वो पूरी फोर्टी, मतलब थर्टी नाइन और फोर्टी वो दोनों मुझे मिल गई, ठीक है ना। तो मेरे पास वो अवेलेबिलिटी है, मतलब जो मेरी RAC थी अब वो कंफर्म हो जाएगी। तो इस तरीके से ये आपको एडवांटेज यहाँ पे मिल जाता है। तो एक तो आप इससे पता कर सकते हैं कि भाई आपके सीट की एग्जैक्ट लोकेशन क्या है ट्रेन के अंदर, आपको वहाँ जाके नहीं, आप बाहर ही पता कर सकते हैं कि आपको किधर जाना है, साइड वाली है, अपर है। नहीं, जनरली कई बार कंफ्यूजन होता है कि सोलह नंबर सीट साइड में होगी या मिडिल है या अपर है या लोअर है या साइड अपर साइड लोअर है, लाइक दैट. तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस, तो ये आपका कुछ एडवांटेज रहा। दूसरी चीज़ ये आप देख रहे हैं, तो यदि कोई कहीं पे यदि आपको, और ये आप यहाँ पे कलर दिख रहा है कि यदि आप पीएनआर से सर्च करके आ रहे हैं तो आपकी सीट का कलर ब्लू रहेगा। यदि पूरे डिब्बे में कोई सीट पूरी खाली है तो वो ग्रीन कलर से दिखेगी। पार्शियल देखिए, मोस्टली सीटें आपको पार्शियली खाली हैं, या तो शुरू में खाली हैं रिजर्व नहीं है, या बाद में रिजर्व नहीं है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। फुल का मतलब क्या हुआ, ये वाइट कलर जो है इसका मतलब क्या है, वो शुरू से लेकर के जहाँ से ट्रेन शुरू होती वहाँ से लेकर के लास्ट तक पूरी बर्थ वो ऑक्यूपाइड है, जो जो वाइट कलर में है, है ना। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिल जाएगी। अब ज़रा हम फिर जाते रिजर्वेशन चार्ट की तरफ जाते हैं। यहाँ आपको ट्रेन का शेड्यूल भी मिल जाएगा। किसी भी ट्रेन का यदि आपको शेड्यूल समझना है तो आप टिक करिए, ट्रेन का शेड्यूल देखिए, पूरा अराइवल डिपार्चर सब आपको मिल जाएगा। बैक करते हैं, रिजर्वेशन चार्ट की तरफ जाते हैं। अब सो रिजर्वेशन चार्ट में हम आ गए। नीचे यहाँ पे दिखा हुआ है
डॉक्टर एक minute.
Hello sir how may I help you नो प्रॉब्लम सर तीन दिन बाद वेरिफिकेशन कॉल और नेक्स्ट वीक मनी ट्रांसफर हो जाएगा।
पाँच लाख का लोन चाहिए। दस दिन बाद? अरे सर्जरी के लिए चाहिए।
लोन चाहिए अपने टाइम पे अपने हिसाब से। नावी ऐप डाउनलोड करो। 100% पेपरलेस प्रोसेस 20 लाख तक का loan with instant bank transfer. Navi loan.
तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ this is graphical representation of train, actual position of coach from engine need to be verified at station, click on coach to see detail, coach berth. यहाँ TT on train can book ticket till New Delhi, online booking is available from Gorakhpur junction onward. तो यदि आप uh, यहाँ से कोई भी सीट आपकी खाली है और आप उसकी बुकिंग चाहते हैं तो टीटी आपका ट्रेन के अंदर आपके लिए टिकट बुक कर सकता है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। और ट्रेन की रनिंग स्टेशन देख स्टेटस देखना हो तो आप ऐसे देख सकते हैं कि कहाँ ट्रेन कितना डिले है, क्या है, कहाँ पहुँची, कहाँ नहीं पहुँची, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको पता चल जाएगी। तो इस तरीके से आप इस ऐप का तो एडवांटेज ले सकते हैं। दूसरा ये जो वैकेंसी सीट अभी मैंने फर्स्ट एसी का दिखाया, सेकेंड एसी में देखेंगे तो कुछ आपको सीटें कहाँ कहाँ से अवेलेबल, जैसे गोरखपुर से गोंडा अवेलेबल है, गोरखपुर जंक्शन से मान लीजिए आपको लखनऊ जाना है तो आपको पता है कि फर्स्ट एसी में ये सारी सारी सीटें, तो यहाँ से आप देख करके पता कर सकते हैं कि कहाँ से कहाँ तक किस क्लास में कितनी सीटें कहाँ से कहाँ तक अवेलेबल हैं, और आप आराम से वहाँ जा कर के टीटी से टिकट ले करके और आराम से बैठ के अपनी जर्नी कर सकते हैं। अब फिर मैं रिजर्वेशन चार्ट में जा रहा हूँ, सो चार्ट में गया। आप थर्ड एसी आप देख लीजिए इसी तरीके से थर्ड एसी में भी आप देख सकते हैं।
Confirm TKT, train booking app.
तो थर्ड एसी में जैसे मैंने दिखाया, तो थर्ड एसी में जितने भी डिब्बे हैं सारे डिब्बे की देखिए पूरी इन्फॉर्मेशन आपको पता चल जाएगी कि कौन से कोच में कहाँ से कहाँ तक की सीट खाली है। तो आप डायरेक्टली वहीं जाके बैठिए और टीटी से मिलिए और अपनी सा और अपने लिए टिकट बुक कराइए और आराम से अपनी जर्नी कंप्लीट करिए। अदरवाइज़ आप इधर इधर उधर भटकते रह जाएंगे। इसी तरीके से आप स्लीपर का भी देख सकते हैं। चार्ट गया, स्लीपर में चले जाइए, स्लीपर में भी देखिए आपको दिखा रहा है ये।
Confirm TKT, train booking app.
तो यहाँ भी देखिए आपको भिवानी से बठिंडा वगैरह दिखा रहा है, गोरखपुर से बस्ती, खलीलाबाद, बस्ती, गोंडा, है ना, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ दिख गई। तो I think यदि आप इस ऐप को लोड करेंगे, इस ऐप का नाम फिर से मैं आपको बता दूं, इसका नाम, इस ऐप का नाम है ट्रेन चार्ट, है ना, ट्रेन चार्ट ऐप है, जिसमें आप इस तरीके से rail reservation chart and PNR करके एक ऐप है और ये आपके कभी भी आप कहीं भी यात्रा कर रहे हैं, देखिए इसमें क्लियर लिखा है rail reservation chart, live status, PNR inquiry, vacant berth, coach का पूरा लेआउट, कोच की पोजीशन क्या है, ट्रेन का शेड्यूल क्या है, everything is available in this. तो आई होप आपको ये वीडियो और ये इन्फॉर्मेशन पसंद आया होगा। कृपया इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें सो that कि जो आपके near dear friends family members हैं वो इस इंफॉर्मेशन से एडवांटेज ले सकें। Thank you so much.